नमस्कार मित्रगणों, सबसे लोकप्रिय और वैल्यूबल यानी कीमती cryptocurrency Bitcoin अपने जन्म के 15 साल पूरे कर चुकी है। 15 साल पहले महज छः पैसे में एक मिलने वाली cryptocurrency की आज कीमत 60 लाख के पार है। डॉलर में बात की जाए तो सत्तर हजार डॉलर के जादुई आंकड़े को छू चुकी है। एक समय 2021 में 50 लाख पर गई, अब अपने ऑल टाइम हाई को भी क्रॉस कर रही है। Bitcoin की वैल्यू के पीछे का कारण और इसका गणित क्या है और इसमें पैसा लगाने वाले कितने अमीर हो गए और इसने कितना जादुई रिटर्न दिया तो किसी को रोडपति भी बना दिया। इसकी माइनिंग की लिमिट बढ़ने की और आगे कितना जाएगी, अगर आप इसमें निवेश करते हैं तो आप कितने सुरक्षित हैं, सभी का जवाब आपको Vishal ki report में बड़ी खामोशी से सिंपल शब्दों में मिलेगा। इसके जन्म की बात की जाए तो सतोशी नाकामोतो जो जापान के हैं, इन्होंने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर एक ऐसा सिस्टम बनाया जो आभासी cryptocurrency मुद्रा जिसे हम डिजिटल रूप से देख सकते हैं, ना हाथ से देख सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना महसूस कर सकते हैं, लेकिन इसकी टोटल यूनिट दो करोड़ दस लाख ही माइनिंग की जा सकती है। शुरुआत में माइनिंग बड़ी आसान होती थी क्योंकि कीमत भी छः पैसे थी। जितनी cryptocurrency की माइनिंग होती जाती है उतनी ही प्रोसेस और जटिल होती जाती है और cryptocurrency की मांग के अनुसार माइनिंग, कितनी भी cryptocurrency की मांग यानी कि Bitcoin की मांग हो जाए, लेकिन ये दो करोड़ दस लाख से आगे नहीं जा सकती। 2021 तक एक करोड़ सत्तासी लाख Bitcoin की माइनिंग हो गई थी। 2024 चल रहा है, 23 लाख यूनिट 2021 में बची थी। अभी आधिकारिक आंकड़ा तो नहीं आया, लेकिन लगभग 15-16 लाख यूनिट ही बची हैं। जितनी इसकी डिमांड बढ़ेगी उतनी सप्लाई घटने की वजह से कीमत बढ़ती जाएंगी और ये ऐसे एल्गोरिज्म पर ही बनता है। 23 अक्टूबर 2008 महज 6 पैसे वाली cryptocurrency आज Bitcoin की कीमत मार्केट में उनसठ लाख नौ हजार दो सौ तिरासी पर ट्रेंड कर रही है और आज तारीख है 14 मार्च 2024। एक समय इसकी कीमत 50 लाख 2021 में पहुंची थी। इसके पीछे का गणित और किस तरीके से काम करती है प्रॉफिट के लिए आप बखूबी समझेंगे, तभी आप इसके गणित को समझेंगे। उससे पहले हम बता दें, Bitcoin ही नहीं है जिसकी कीमत में बढ़ोतरी हुई है। समय एथेरियम भी, जिसमें Bitcoin की कमियों को दूर किया गया था, चार दशमलव सात प्रतिशत, सोलह नौ दशमलव दो प्रतिशत, आर एक्स पी चौदह दशमलव सात प्रतिशत, कार्डानो सात दशमलव दो प्रतिशत और डॉग कॉइन चार प्रतिशत और शिबा इनु तीन दशमलव चार, एवलांच सोलह दशमलव आठ और टोन कॉइन तैंतीस प्रतिशत की बढ़ोतरी में है। Bitcoin तिहत्तर हज़ार डॉलर के ऊपर ऑल टाइम हाई पर है। आगे इसके जाने की संभावना पिछले रिकॉर्ड से आप लगा सकते हैं, क्योंकि cryptocurrency बहुत अधिक लोच वाली, पंप और डंप वाली है। जितनी अधिक खरीदारी बढ़ेगी उतनी तेज़ी से जाएगी। जब आदमी को लगेगा हम अरे ठीक ठाक कीमत हो गई है, ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते, तो वो जब निकालने लगेंगे और जब अधिकतर लोग यानी कि खरीदने वालों की तुलना में निकालने वालों का अमाउंट ज़्यादा होगा तो cryptocurrency की कीमत धीरे धीरे गिरेगी। डिमांड और सप्लाई का पूरा खेल है। पिछले पाँच दिनों में Bitcoin ने चौथी बार ऑल टाइम हाई को टच किया है। कंपनी मार्केट कैप के आंकड़ों में ही cryptocurrency की दिग्गज और चौंकाने वाले उछाल मार्केट के कैपिटलाइजेशन एक दशमलव फोर टू ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचा दिया है। इसका कैप चांदी के मूल्य से भी अधिक हो गया है, यानी पूरी दुनिया में जितनी सिल्वर है उतने ज़्यादा, उससे ज़्यादा का तो cryptocurrency हो चुका है, जो वर्तमान में एक दशमलव थ्री डॉलर चांदी का है। इस बीच Bitcoin ही नहीं अन्य में भी उछाल है। हालांकि जब cryptocurrency या शेयर मार्केट आगे जाता है तो कभी एक टाइम वो नीचे भी आता है, यानी ये समझ कर निवेश करने का टाइम होता है। कभी भी कुछ करने से पहले निवेशकों की राय और इसके दो चार साल के चार्ट यानी पंप और डंप देख लीजिए, कितना ऊपर गया कितना नीचे गया। सवाल उठता है अभूतपूर्व इसकी बढ़ोतरी के पीछे कारण क्या है। Bitcoin के हालिया उछाल के पीछे कारण था 11 जनवरी को संयुक्त राज्य अमेरिका में सॉफ्ट Bitcoin एक्सचेंज ट्रेडेड फंड यानी ईटीएफ का सफलतापूर्वक लॉन्च होना। ब्लैक रॉक इंक और फिडेलिटी investment जैसे वित्तीय दिग्गजों ने ईटीएफ के सामूहिक रूप में 9.5 बिलियन डॉलर का निवेश आकर्षित किया। हालांकि इसके बाद कई पॉजिटिव खबरों की वजह से Bitcoin में ग्रोथ दिख रही है। कभी-कभी खबरों की वजह से शेयर मार्केट की तरह Crypto मार्केट भी नीचे ऊपर जाता है। एक पॉजिटिव यूनाइटेड किंगडम के लंदन स्टॉक एक्सचेंज से आई है, जहां Bitcoin और इथेरियम एक्सचेंज ट्रेडर्स नोटों के लिए आवेदनों पर विचार करने के लिए अपने खुलेपन का संकेत देते हैं। वित्तीय बाजारों में स्वीकार्यता बढ़ने से कीमत बढ़ रही है। थाईलैंड ने प्रतियोगी नियामक ने खुदरा खरीदारों को विदेशी Crypto ईटीएफ तक पहुंच की अनुमति देने का इशारा किया है, ये भी पॉजिटिव है। Bitcoin की कीमतों में उछाल केवल फाइनेंशियल डेवलपमेंट के कारण नहीं, हाल में मील के पत्थर जैसे सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन एसईएफ और Bitcoin ईटीएफ की मंजूरी ने Crypto बाजार में तहलका मचा दिया है और जिन्हें लगता था ये असुरक्षित है वो भी जाग कर निवेश में लग गए हैं। अनुभव और नए अलग-अलग क्षेत्रों में निवेश की ओर लोग आकर्षित हो रहे हैं, लेकिन कभी भी लोगों के रुझान की ओर के बजाय आप अपने अनुभव को पहचानिए, चीज़ों को देखिए, क्योंकि पैसा आपका है। Vishal ki report में आपको जड़ तक फाइनेंशियल खबरें और जानकारी पॉलिटिकल हो या फिर कोई भी सिंपल शब्दों में दी जाएगी। अगर हम बात करें तो आपको समझाने के लिए बेहतर हमने कॉमर्स में इंटर से लेकर ग्रेजुएशन तक जो समझा है उसे मिलाकर हम आपको जानकारी देने की कोशिश करते हैं। पत्रकारिता में यानी मास्टर ऑफ मास कम्युनिकेशन तक के अनुभव में जो ज़मीनी हकीकत चीज़ों को देखा है वो बताने की कोशिश आपके सामने इसलिए कर रहे हैं ताकि आप सतर्क रहें, कभी भी किसी विशेषज्ञ की राय के बिना कोई कदम ना उठाएं। और Vishal ki report में आपको ऐसी ही जानकारियाँ मिलती रहेंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और cryptocurrency से संबंधित, Bitcoin से संबंधित कुछ भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट करें, हम उन्हें बताने की कोशिश करेंगे। विशाल गुप्ता को दीजिए इजाज़त। ऐसी ही अन्य और पॉलिटिकल खबरों के लिए Vishal ki report को लाइक से सब्सक्राइब करें। जय हिंद।